भाई कभी कभी इत्तेफाक जो होता है ना वो काफ़ी अमेजिंग होता है। वैसे मुझे इस सीरियल का नाम इन पर्टिकुलर बहुत पसंद है। अब इसमें जो गुनगुन बनी है ना, यानी कि Yesha Rughani, आज चलिए साल के आखिरी दिन उनसे मुलाकात करके आते हैं और उनका makeup room देख कर आते हैं।
Very very good morning. I hope कि सब चिल कर रहे हैं, क्योंकि आजकल यहाँ पे बहुत ज़्यादा चिलिंग ठंडी है मुंबई में। तो आज आप पहुँच गए हो मेरे साथ मेरे नए makeup room में। कभी कभी इत्तेफाक से मैं और नेहा मिल ही जाते हैं एक नए शो में, एक नई कहानी के साथ। तो आज हम आ गए हैं गुनगुन के makeup room में। चलो let's see कि येशा से गुनगुन कैसे बनती हूँ मैं। ये बहुत ही प्यारा सा एक गिफ्ट हमें मेहुल जी ने दिया था सबको ही। तो सबके makeup room में उनके नाम और उनके कैरेक्टर नेम्स है कैरिकेचर के साथ। और एक नॉक नॉक आउल है यहाँ पे, इसके बिना मेरे रूम में परमिशन नहीं है। गुनगुन एक्चुअली बहुत लाउड है इन लाइफ। उसके एक्शंस, उसके जेस्चर्स, उसके कपड़े, ज्वेलरी, मतलब she is all decked up all the time. तो हम एक चीज़ थोड़ी सी कम रखते हैं जो है थोड़ा सा कम मेकअप, बट वो रेगुलर लुक में। अगर वो बाहर जा रही है, कहीं भी जा रही है, पार्टी कर रही है, then she is out loud, then we go all out, glitters and smokies and everything. Actually मैं बहुत गिरती पड़ती रहती हूँ और मैं बहुत एक्सीडेंट प्रोन हूँ, इसलिए रोहित ने he is make sure कि अभी हर बार रोज़ रेडी होने के बाद वो इसे। विंटर टिप भी यही है कि keep yourself hydrated and moisturise.
Yesha to Gungun mode on. हाँ, बहुत ही एक्चुअली बहुत कंफर्टेबल, बहुत इजी ब्रीजी, क्योंकि गुनगुन बहुत ज़्यादा अतरंगी चीज़ें करती रहती है, पैर ऊपर करके बैठ जाएगी, कुछ भी करेगी। तो I think this is a very nice look for Gungun. Makeup room को घर बनाना I think it's very very important, क्योंकि वो होमली वाइब्स आती है तो बाकी सारी चीज़ें अपने आप अच्छी हो जाती है। तो बेसिकली जैसा कि आपने देखा जहाँ पे मैं रेडी हुई, मेरा मिरर, तो ये that is the area जहाँ पे हज़ारों चीज़ें पड़ी रहती है। <laughs> यहाँ पे एक छोटा सा ड्रॉअर है जहाँ पे खाने की चीज़ें हैं, प्लेट है मेरी, ग्लास है, मग्स है। नेल पेंट्स मुझे बहुत पसंद है तो मैंने बहुत सारी स्टैक करके रखी हुई है यहाँ पे। और गुनगुन के हर लुक में हम अलग नेल पेंट यूज़ करते हैं। फिर यहाँ पे खाना गर्म करने के लिए मैंने माइक्रोवेव लगा दिया है। फ्रिज, क्योंकि <laughs> मैं डाइट पे रहती हूँ ज़्यादातर और बहुत सारे सैलड्स और जूसेस मैं खाती हूँ और पीती हूँ। तो मेरी मासी जो बहुत अच्छे से सैलड बनाती है मेरे लिए प्यार से, तो वो मैं आके फिर सीधा फ्रिज में रख देती हूँ। फ़िलहाल तो खाली है क्योंकि आज एक्चुअली क्या है कि आज सीन में मैं खाने वाली हूँ, खाने का शॉट है, खाने का सीन है पूरा, तो आज मैं कुछ भी खाना लेकर नहीं आई हूँ घर से। और वैसे भी मैं इंटरमिटेंट फास्टिंग पे रहती हूँ, तो 2 to 8 के बीच में ही मैं खाती हूँ, ब्रेकफास्ट नहीं है मेरी लाइफ में। फिर एक ये छोटा सा ऐसे मतलब घर वाली फीलिंग आई, इसके लिए सोफ़ा बनाया है। मैं यहाँ पे बैठ के अपनी लाइंस करती रहती हूँ, शॉर्ट के बीच में यहाँ पे ही चिल करती हूँ। एक्चुअली मुझे क्राफ्ट और ये सब बहुत पसंद है, तो पेपर क्राफ्ट ही है ये, and I have just done like something to lighten up my day. ये मेरा चीट कॉर्नर है, यहाँ पे मैं सारी चॉकलेट्स और ऐसी सारी चीज़ें रखती हूँ, कुकीज़ वगैरह जो मुझे हफ्ते में 1-2 बार ही खाना अलाउड है। और ये एक हैंगर लगा दिया है हमने यहाँ पे, तो that is where I keep my bag, I keep my shoes, I keep my hats, coats, caps, everything. और हाँ, एक ये भी है प्यारा सा हमारा ईविल आई। तो ये देखा आपने येशा का मेकअप रूम और गुनगुन का वो इलाका जहाँ पे वो गुनगुन एक्चुअली बनती है। येशा और गुनगुन में काफ़ी सारी सिमिलैरिटीज़ है, पर क्या है और कैसे दोनों अलग है उसके लिए तो आपको देखना पड़ेगा हमारा प्यारा सा शो कभी कभी इत्तेफाक से। और इसके बाद हम डायरेक्टली सेट पे जा रहे हैं, तो आप भी चलो और देखो।
ABP news आपको रखे आगे।